हेलो एवरीवन, तो आज सुबह मैंने पेपर डाला था bsc 2nd year zoology का फर्स्ट पेपर, और उसके अंदर सेक्शन ए के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टोटल 10 क्वेश्चन बताए थे। और मैंने कहा था कि जहां तक संभव हो उन 10 क्वेश्चनों से बाहर आपके कुछ भी नहीं जाएगा। निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट मैं आपसे गारंटी के साथ कह सकता हूं, और एक परसेंट पॉइंट एक परसेंट यदि आपकी किस्मत ही खराब हो तो ऐसा हो सकता है, वरना आपने इतना कुछ पढ़ा है मेरे लिए उन 10 क्वेश्चनों को भी पढ़ के जाना। और अब बात कर रहा हूं मैं bsc 2nd year zoology का जो सेकंड पेपर है उसका, जो सेकंड पेपर है उसमें आपके 3 सेक्शन है। 3 सेक्शनों में से आपको मैंने देखा तीनों सेक्शनों में से दूसरा सेक्शन मुझे कुछ अच्छा लगा, क्योंकि दूसरे सेक्शन ऐसा है जिसमें आपने 10th और 12th के आधार पर भी लिख सकते हैं। यदि थोड़ा बहुत आप उनको क्लियर कर लेते हो तो मैं आपको गारंटी के साथ कह, कह सकता हूं कि आपको 99% यहाँ से मिल सकता है। ठीक है, कुछ एक प्रतिशत ही है जो रह जाए तो इसकी यार मैं क्या कहूँ। तो देखिए क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ इनको एक बार पढ़ के जाना, मेरे कहने से आपने इतना पढ़ा होगा। मैं ये नहीं कहता आप कुछ नहीं पढ़े, मैं ये कहता हूँ कि आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा। मेरी तरफ से आपका पेपर पूरा 100% सही जाए, परंतु मैं बोल रहा हूँ आप इन क्वेश्चनों को भी जरूर पढ़ के जाना। आपने पढ़ लिया होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जरूर पढ़ के जाना। क्वेश्चन है नंबर 1, आपको एक बार फिर से बता दूं, bsc 2nd year में zoology का सेकंड पेपर है ये। फर्स्ट पेपर मैंने पहले बता दिया सुबह, सेकंड पेपर अब बता रहा हूं और थर्ड पेपर और बताऊंगा। और याद रखिएगा फर्स्ट और सेकंड पेपर रात को 8 बजे तैयार रहेगा, 8 या 9, एक घंटा भी लेट हो जाए या फिर मैं 10 बजे भी डाल सकता हूँ। ठीक है, एक पेपर आएगा मेरे पास, देखता हूँ वो 100% चांसेस है पेपर आने की, तो उस पेपर को मैं डालूंगा, उसको जरूर देखिएगा और इन क्वेश्चनों को तब तक पढ़ लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, एक बार फिर से बता दूं, एनिमल फिजियोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी का जो सेकंड पेपर है आपका, ठीक है, उसकी सेक्शन बी से मैं बता रहा हूँ, आप क्लियर कर लेना। क्वेश्चन नंबर 1 है पेशीय संकुचन की कार्यकी का विस्तार से समझाइए, और इसका अथवा का क्वेश्चन है पेशीय, पेशियों के विभिन्न प्रकारों को लिखिए, पेशीय संकुचन के विभिन्न सिद्धांतों को समझाइए, एंड यहाँ पर हद्य पेशीय के बारे में भी आप बता सकते हैं। अथवा में 3 क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये देखना 2018 के अंदर आए हैं, 2016 के अंदर आया है और ये 2014 के अंदर आया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है आपकी 2021 की जो आपकी एग्जाम होगी उसके अंदर आने के, क्योंकि आप सभी ने ये बात नोटिस की होगी कि आपके जो क्वेश्चन आते हैं पिछले 5 वर्षों के अंदर ही आते हैं, इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं जाता है। परंतु इस बार ऐसे ऐसे हो जाए कि जैसे, अ, थर्ड ईयर का फिजिक्स का पेपर कुछ ऐसा आया था कि उसमें किसी में से भी नहीं मिला था, तो उस तरह हो जाएगा तो आपकी किस्मत ही खराब है, वरना ऐसा नहीं होगा भगवान की दया से। सेकंड क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 है, लैंगरहिंस दीपिकाओं द्वारा स्रावित हार्मोन्स के नाम लिखिए एवं उनके कार्यों का विस्तार से वर्णन कीजिए। लैंगरहैंस जो दीपिकाओं, अ, होती है उनके द्वारा स्रावित हार्मोन्स के नाम लिखने आपको एवं उनके कार्यों का विस्तार से वर्णन करना है। यूनिवर्सिटी में 18, 14 एवं 13 लगातार क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसके चांसेज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, इंसुलिन हार्मोन के ऊपर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है आप एक सोल्ड पेपर में आपको बता दूं, दो सोल्ड पेपर हैं उनमें मिलेंगे। एक तो Sumit Rana, sorry sorry एक तो सुमित सोल्व पेपर में मिल जाएंगे आपको, और सेकंड है आपका एक और सोल्व पेपर चलता है उसके अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, तीसरा जो क्वेश्चन है टॉप में यहाँ पर चौदह क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, पीयूष ग्रंथि के कार्यों पर हाइपोथैलेमस के नियंत्रण को समझाइए। पीयूष ग्रंथि जो होती है यार, अपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है, इलेवंथ में पढ़ा है, टेंथ में पढ़ा है, उनके आधार पर भी यदि आप इसमें लिखते हो, थोड़ा बहुत अभी पढ़ लेते हो तो आपका पेपर क्लियर हो जाएगा। पीयूष ग्रंथि के कार्यों पर हाइपोथैलेमस के नियंत्रण को समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, जो फोर नंबर नहीं फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, ठीक है। जो फोर नंबर क्वेश्चन था वो काफ़ी सरल था, उसको मैंने नहीं बताया क्योंकि वो सभी को आता होगा मेरे हिसाब से, और वो नहीं भी आया एग्जाम में। फोर नंबर फाइव नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, रोपण पर हार्मोन्स का नियंत्रण और बी है अंडाशय के कार्य पर हार्मोन्स का नियंत्रण, मतलब दोनों पर ही लिखनी है, ठीक है, ए और बी दोनों, रोपण पर हार्मोन्स का नियंत्रण एंड अंडाशय के कार्य पर हार्मोन्स का नियंत्रण, दोनों पर लिखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो आपके सामने सिक्स नंबर का क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो देखिए यहाँ पर है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए पेशी संकुचन की क्रियाविधि। संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है किस पे, पेशी संकुचन की क्रियाविधि के ऊपर संक्षिप्त। अब पेशी संकुचन का देखिए फर्स्ट क्वेश्चन भी मैंने यही बताया, पेशी संकुचन का सेकंड भी यही था, और ये सिक्स नंबर का क्वेश्चन भी पेशी संकुचन का ही आएगा, तो पेशी संकुचन को क्लियर कर लीजिएगा। एंड एंड इसके अथवा का है पेशी तंतु की सूक्ष्म संरचनाएं समझाइए, पेशी संकुचन के आणविक सिद्धांत को विस्तार से समझाइए, आणविक सिद्धांत को जो है विस्तार से आपको समझाना है। नेक्स्ट सेवन नंबर का क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि की संरचना की विवरण दीजिए एवं इसमें स्रावित इसमें स्रावित होने वाले टी थ्री व टी फोर हार्मोन्स के संश्लेषण तथा कार्यों की विवेचना कीजिए। अथवा में जो क्वेश्चन है संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए थायरोक्सिन हार्मोन, थायरोक्सिन हार्मोन के ऊपर आप लिख सकते हो। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार पढ़ के जरूर जाना, ठीक है। थोड़ा बहुत पढ़ोगे तो ये है पेपर में, जैसे मान लीजिए एड्रेनलिन ग्रंथि के बारे में पूछ लिया, इसकी संरचना पूछ लिया, इसके द्वारा स्रावित हार्मोन्स के बारे में विस्तृत वर्णन से पूछ लिया। यदि आपने मान लीजिए इसके कार्य लिख दिए और इसके द्वारा स्रावित हार्मोन्स के नाम भी लिख दिए तो एग्जामिनर काफी अच्छे नंबर आपको दे देगा, ठीक है। तो जरूर क्लियर करके जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन नंबर का क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इन क्वेश्चनों को, ठीक है। और यदि पीडीएफ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे जाइए। सिर्फ और सिर्फ एक दिन का टाइम है। नाइन, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, तंत्रिका आवेग का संसरण और मध चक्र और पैराथायराइड ग्रंथि। देखिए ये क्वेश्चन आए हुए हैं और ये सौ परसेंट हैं जो आ सकते हैं आपके, ठीक है। तंत्रिका आवेग का संचरण, मध चक्र और पैराथायराइड ग्रंथि काफी इंपॉर्टेंट है। नाइन टेन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि पीयूष ग्रंथि की संरचना एवं कार्यों का विवरण दीजिए तथा इससे स्रावित होने वाले हार्मोन्स के नियमन को समझाइए। पीयूष ग्रंथि की संरचना एवं कार्यों का विवरण यहाँ पर बताना आपको। देखिए पीयूष ग्रंथि का पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका, दूसरा है। यदि आप एक क्वेश्चन को, मैंने आपको चौदह क्वेश्चन बताए, इनमें से मैं आपको बता दूं कि आपके पांच ही क्वेश्चन पढ़ने पड़ेंगे, पांच तो ऑलरेडी क्लियर हो जाएंगे। पीयूष ग्रंथि की संरचना एवं कार्यों का विवरण दीजिए तथा इससे स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नियमन को समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके इलेवन नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। कीटों के ये दोबारा जो है रिपीट हो गया क्वेश्चन, तो इसको छोड़िएगा, वैसे याद कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है आपको न्यूरो हाइपोफाइसिस, न्यूरो हाइपोफाइसिस द्वारा संचित हार्मोन पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैं बता दूं, तंत्रिका कोशिका की क्रियात्मक संरचना का वर्णन कीजिए। तंत्रिका कोशिका या तंत्रिका सेल्स जो होती है उसकी क्रियात्मक संरचना का भाई टेंथ में खूब पढ़ा है, ट्वेल्थ में खूब पढ़ा है और फर्स्ट ईयर के अंदर भी ये होगा मेरे हिसाब से, है ना। तो ये खूब पढ़ा हुआ क्वेश्चन है, इसको बिना पढ़े भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तंत्रिका का चित्र आप सभी जानते हैं, इस प्रकार से कुछ होता है और ऐसे बनाकर आपको उसको नामांकित कर देना है, चित्र जरूर बनाना है, ठीक है। और रूल ले जाएं, रूल से पेंसिल से चित्र बनाना है, पेन से चित्र ना बनाएं, अच्छे अच्छे साफ लिखिए, जितना आता है उतना लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एंड सबसे लास्ट का क्वेश्चन है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, पेशी संकुचन की क्रियाविधि। पेशी संकुचन के ऊपर मैंने पहले भी बताया, देखिए पेशी संकुचन के ऊपर जो है तीन चार क्वेश्चन इसमें से बन रहे हैं। एक क्वेश्चन को क्लियर करते हो अच्छे से क्लियरली तो आपका चार पांच क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को क्लियर कर लेना, एक बार फिर से जो है इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप वीडियो को रोक कर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपके जो है पेपर अच्छा जाए और शाम को तैयार रहना, आठ या नौ बजे मैं एक पेपर डालूंगा, उसको ज़रूर जो है आप कर लेना। मैं यदि वीडियो नहीं बना पाऊँ, ठीक है, वीडियो नहीं बना पाऊँ तो कम्युनिटी में मैं उस पेपर को पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से कर लेना, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और नेक्स्ट वीडियो में आपके सामने यही लेने लेकर आने वाला हूँ zoology का थर्ड पेपर, zoology का थर्ड पेपर है उसको भी यहाँ पर लेके आने वाला हूँ, तो उसको भी देखिएगा, ठीक है। थर्ड पेपर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा, फर्स्ट से बता दिया, सेकंड से बता दिया, थर्ड से बता दूंगा। थर्ड की वैसे भी आपकी एग्जाम जो है पच्चीस तारीख होगी, पच्चीस को तो क्या आ, वैसे यदि पच्चीस छब्बीस सत्ताईस का जो है गैप पड़ जाता है तो काफ़ी टाइम मिल जाएगा, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा। पर इन दोनों पेपरों की अच्छे से तैयारी कर लेना। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।